पंचंग के अनुषार होलीका तेवार हर साल फालगुन महीने में मनाई जाती है इस साल पच्चीस मार्च दिन सोमबार के दिन मनाई जाएगी एक दिन पहले यानि 24 मार्च को होलीका देहन मनाया जाएगा होलीका का पर्व रंगो और उस्था से भरा होता है लोग इसका बेसबरी से इंतजार करते हैं यह पर्व साल दूंधान से मनाये जाता है और इसी दिन कुछ जोतिसी उपाय करने से सुफ़ल मिलता है होली का जोतियों है या सब्सेजादा उत्तातर के इस दूहर को मनाते हैं रंग का तेभार है आपसी क्रेम और सुहाठ्र को पाणने का यह दोआर bulk और उमेंग के सांध्न बस्व encours को मनाना चाहिए और रंग इंकल डंगhouses तो प्राकर्तिक रंग है उन रंग के साथ वर्थियों को खोली भी खेलना चाहिए। खोली का दहन जो होता है उसकी कथा तो सभी लोग जानते हैं। तो खोली का दहन हम प्रत्यक वर्थ करते हैं। बुराई का दहन करते हैं। तो बुराही के द्हन के प्रतीक शुरूक होलिका का द्हन किया जाता है, लिकिर weather O spending of each day, ये इस जोग रहता है, जोग है एक विशेश हराट्री रहती है, महाराट्री रहती है। विस राट्री में हम कुछ प्रयोग करें, तो निश्यती हमको लाव की राप्ति होती है। जैसे कि होलीका दहिंज पश्यातरी हम होलीका का पूजन करके 11 परिक्रमा लगाते हैं तो हमारे दीवन के कई संकट दूर होते हैं। यदि किसी भी प्रकार से हम बीमारी से ग्रस्थे हैं, नजर हाय सेग्रस्त हैं या किसी प्रकार की आपदा बिपदा सेदी हम जड़स्त हैं, तो एक नारियन लेकर कर और उसको अपने ऊपर से साथ बार उतार करके उसों होलीकार की अगनी में समर्वित करना चाहिए. इसके तांती सांत तरी किसी प्रितारिकी आपको कोई मानसिक परिसानी चल रही है तो पांच लोंग और एक कपूर का टुकड़ा ले करके उसको जल्पी हुई उस होलिका की अगली में डाल करके और वहाँ एक बार परिक्रमा लगाना चाहिए उसके मानसिक शांती आपको प्राप्त होगी खोली का देहन की जो अगनी रहती है उस अगनी में यदि हम किसी धगरे में या किसी पात्र में जल्पो गर्म करते हैं और उस जल्प में अपामार्ग, अव्तात अग्धा जाडा की पत्तियां, नेम की पत्तियां, हल्दी और कुशा डाल करके उस जल्प से हम यदि शनान करते हैं तो हमारे सरीर में रहती किसी प्रकार का कोई चर्म रोग है वह चर्म रोग भी दूर होता है खौली का दहन के दिन रामणों को बोयन कराना चाहिए, जरीबों को असहाई वेक्थियों को यथा संभव हमको सहता करना चाहिए, ऐसा करने से धन आने में यदि किसी प्रतार की रुखावट है, वह रुखावट दूर होती है, भगवती लक्ष्वी की प्रपा की राप्ती ह होती है और धन-लाव हमको राप्त होता है तो इस प्रकार के छोटे छोटे उपाये हैं एन उपायों को करने से निश्चिति हमको सकारात्मा हूजा की साफ़ी होती है और अनेक प्रकार के लाव या सोवख अवसर प्रापश